नमस्ते, मैं नाम डॉक्टर सागर भारगव है, मैं cataract, glaucoma और एक refractive surgeon हूँ अकसर हर किसी के life के एक stage में ऐसा आइम आता है, जब उसे cataract का diagnosis होता है सवाल यह है कि cataract surgery जैसी diagnosis होता है, तो तुरंद कर लेना चाहिए cataract यह मोते बंद आंक के अंदर जो एक natural transparent lens है, उसका pacification है, उसका haziness age के साथ बढ़ जाता है इसी को हम cataract form machine बोलता है, जैसे cataract form होने लगता है, बढ़ने लगता है, vision down होने लगता है और ultimately patient का completely vision block होता है, यह facts I think सभी को वालूम है, the question, जो dilemma होता है सबको यह होता है कि सभी कब करें, आइए कुछ important points discuss करते हैं, जो जो सबको मानम होना चाहिए before one takes a decision to undergo cataract surgery, so जैसे ही आपका cataract diagnosis होता है, the first point यह है कि आपके doctor साप से पूछिए कि cataract का grade कितना है cataract का grade का बद्ध है कि cataract का density कितना है, जैसे से cataract बढ़ने लगता है, इसका density बढ़न लगता है और grade इसका grading होता है grade 1 से लेकर grade 5 तक, जैसे कि आप इस photo में देख सकते हैं कि grade 5 का cataract almost black cataract है और यह काफी hard होता है, और इसे operate करने में काफी difficulty होती है, so जो ideal stage है, जिसमें cataract निकालने में ज्यादा risk नहीं होता है, वो grade 2 और grade 3 होता है तो आपको यह जानना ज़नुरी है कि आपका cataract grade 1 में है, grade 2 में है, grade 3 में है, या कौन से grade में है, ताकि एक timing के बारे में decision देने में असानी होता है second point यह है कि इस cataract के वए से आपका lifestyle में कितना problem हो रहा है, यह चीज आपको खुद ही assist करना पड़ेगा इसको यदि हम दूसरी तरीके से समझें, तो यह देखें कि आपका जो existing visual needs है या visual requirement है इस cataract के होने के वज़े से उसमें problem हो रहा है कि नहीं हो रहा है कुछ example देगे समझते है, यदि कोई patient है, एक driving enthusiast है और उने driving उनके lifestyle का integral part है तो उने cataract के वज़े से night में बहुत problem होगा तो ऐसे situation में early stage of cataract में ही उने operation का planning करना पड़ेगा यदि कोई patient काफी reading करता है, उनका maximum time पढ़ने और लिखने में चले जाता है तो ऐसे cases में भी cataract के वज़े से eye strain और clarity में issues होने लगता है इन cases में भी surgery का planning early stage में करना पड़ता है कुछ patients ऐसे होता है जिनका lifestyle बहुत demanding नहीं होता है और वो mainly indoors मेरेते हैं ज्यादा सा में TV देखने में या फिर रिलाक्स करने में बिताते हैं फुड़ा बात cooking भी कर लेते हैं तो ऐसे cases में cataract को delay किया जा सकता है till the point जब उनको खुड significant problems develop हो जाएं तीसरा point actually cataract से इतना technically important नहीं है but तीसरा point ज्यादा important है from the after care के point of view से कि आपका post-op period में आपके साथ में कोई है की नहीं आपके देखभाल के लिए तो बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो एक अकेले रहते हैं और वो साल में एक या दो बर उनके बच्चे आते हैं तो ऐसा कि इसमें आप अपने डॉक्टर से जुरूर पूछी है कि क्या यह operation to latest visit होने वाला है आपके attendant का उसमें किया जाए या यह एक साल अगले विजित तक दिले किया जा सकता है सो इस पॉइंट में डॉक्टर का काफी important suggestion है जिसको आपको importance देना पड़ेगा और उसके साब से आगे चलना पड़ेगा सब्सक्राइब के काट्रेक सज़दी एक्चली केस तो केस बेसे सब्सक्राइब करना पड़ता है पेशेंट का बहुत important role है especially early stage of cataract में वन्हें वो सारे points में अभी आपको बताया वो सब सोच समझ के operation का decision देना पड़ेगा early stages में जिसे हम लोग हमारी language में बहुत देना की patient's court to take a final call advanced stages में cataract surgery decision treating surgeon है उनकी उपर होता है और preferably in cases in stages में cataract को delay नहीं करना चाहिए विकाज जितना delay करेंगे उना risk of complication बढ़ते जाता है इस वीडियो से में यह conclude जरूर कर सकते हैं कि cataract diagnosis का मतलब यह नहीं हुआ कि cataract surgery करना ही करना है और जैसे हमने डिसक्स किया सारे points को ध्यान में रखते हुए यह decision में आपका as a patient बहुत important role है to take a final decision on cataract surgery I hope this video is useful THANK YOU